हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माई चैनल आज के वीडियो में हम देखने वाले है कि धन एप्लिकेशन में आप आप्शन ट्रेडिंग कैसे कर सकते है उसका पूरा इन डिटेल टूटोरियल विच स्टेप्स और एक एग्जामपल के साथ में आपको आज देने वाला हूँ तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और ओपन कर लेते हैं हमारा धन एप्लिकेशन आपको सबसे पहले आपका अकाउंट लोगिन कर लेना है अगर आपने नहीं किया तो लोगिन करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा तो आपका by default ये home section में आपका app ओपन होगा आपको एक बार फिर से चेक कर लेना है कि आपने आपके ही profile में लोगिन किया है या नहीं सबसे उपर यहाँ पर आपको जो भी है nifty का tix देखने के लिए मिल जाएगा याने की current market price nifty की जो भी चल रही है वो आप यहाँ पर देख सकते हो इसके नीचे आपको यहाँ पर जो है आपकी portfolio summary देखने के लिए मिल जाएगी आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि options trading जो है वो हम इस application में कैसे कर सकते हैं तो इसके total तीन तरीके है दोस्तो तो तीनों को in detail देखेंगे तो चलिए पहले तरीके के बारे में बात कर लेते हैं आपको यहाँ पर इस section में दो चीज़े देखने के लिए मिलेगी एक होगा options trading एक होगा यहाँ पर futures तो अब अगर आप एक F&O trader हो तो आप directly यहाँ से options trading वाले section में जाकर जैसे मैं उसे open कर लेता हूँ आपको यहाँ पर सारी Nifty, Nifty Bank, Fin Nifty वगेरा सबका यहाँ पर data देखने के लिए मिल जाएगा जो भी live market price होगा वो उसके नीचे आप देख सकते हो यहाँ पर index options देखने के लिए मिल जाएगे तो जो भी top traded contracts होँगे उसकी list आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी आप अगर थोड़ा नीचे स्क्रोल करोगे तो यहाँ पर आपको तीन बटन देखने के लिए मिलेंगे जहां से आप यहाँ पर क्लिक करके डिरेक्ली इनकी option chain भी open कर सकते हो नीचे आपको यहाँ पर अगर oi gainers या price gainers, price losers यह सब चेक करना है तो वो आप इन बटन से चेक कर सकते हो अगर आप एक FNO trader तो हो पर index में नहीं आप अगर stocks में करते हो trade तो उसकी भी list आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी आपको manually यहाँ पर धूढने की जरुरत नहीं है या कोई दूसरी website पर जाने की कोई भी जरुरत नहीं है आपको जो है stock options जिसमें सबसे ज़्यादा contracts trade हो रहे है उसकी भी list यहाँ पर आपको सामने देखने के लिए मिल जाएगी उसके right में आपको यहाँ पर top 100 का एक button मिल जाएगा तो उस पर हम अगर click कर देंगे तो यहाँ से आप top 100 contracts by trade volume जो भी होंगे उसकी list यहाँ पर देखने को मिल जाएगी यह जरूरी नहीं है कि किसी एक ही index के हो यह different different indices के मिलकर जो भी top 100 contracts होंगे उसकी list यहाँ पर आजाएगी जनरल यहाँ पर यह होता है कि जिस भी index की expiry होगी उस index के यहाँ पर 100 contracts आजाते हैं क्योंकि जिस दिन expiry होती है उसी दिन जो है वो उस इसमें volume जो है जादा trade होता है चलिए चलते हैं फिर से हमारे home वाले section पर तो जैसे हमने अभी options के बारे में देखा आप अगर चाहो तो वैसे ही similarly futures के बारे में भी check कर सकते हो दोनों का dashboard लगबग similar ही है तो आप जिसमें भी trade करते हो वो आप चीज open कर सकते हो चलिए options ट्रेड करने के लिए मैं हमेशा prefer करता हूँ कि एक dedicated watchlist उसके लिए बना लूँ और सारे जो भी indices या options, strike price जो भी मैं trade करता हूँ वो एक watchlist में add कर लो ताकि मुझे trading करने में यहाँ पर आसानी हो तो चलिए उसके लिए एक dedicated watchlist भी बनाना देख लेते हैं कि कैसे बनाई जाती है तो इसलिए हम watchlist section में आ जाएंगे watchlist section में आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो भी watchlist अगर आपने पहले से बना कर रखे होगी तो वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी उसके साथ साथ आपको एक यहाँ पर invested वाली watchlist देखने के लिए मिलेगी जहाँ पर आपकी जितनी भी holdings होगी वह आप यहाँ पर चेक कर सकते हो तो चलिए एक नई watchlist बना लेते हैं उसके लिए हम हम इस settings वाले बटन पर क्लिक कर देंगे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर add new watchlist का बटन देखने के लिए मिल जाएगा उस पर आप क्लिक करके यहाँ पर watchlist का नाम दे सकते हो जैसे में से option buying ओबी और हम निफ्टी बैंक में यहाँ पर आज ट्रेड करने वाले ते इसलिए बी एन एफ इसे में दे देता हूं तो ऐसा आप जो भी नाम चाहो वो दे सकते हो उसके बाद आपको सिंप्रेस राइट वाले बटन पर क्लिक करना है और आपकी एक नई watchlist यहाँ पर create हो ज मेरा इंडेक्स यहाँ पर आ गया है तो उसे एड करने के लिए हमें सिंपले इस प्लस वाले बटन पर क्लिक करना है एक बार एक बार जैसे आप क्लिक कर दोगे वो जो है watchlist में एड हो जाएगा यहाँ पर वो एड हो चुका है पर यह हमने सिर्फ spot का प्राइस देखने के पर इंडेक्स एड किया है इसके साथ में future का प्रैस भी यूज़ करता हूं इसलिए मैं future वाला भी जो मेरा इसमेहने का future है वो भी में यहाँ पर ऊैड कर लेता हूं तो यहाँ पर उसका future भी आगया है आप चाहों तो अगले मनत का भी future वी कर सकते हो फिलाल मैं इसे add कर लेता हूँ तो ये भी जो है हमारा add यहाँ पर हो गया है आप देख सकते हो लगबग spot का और future का price जो है वो लगबग similar ही चल रहा है कुछ 10-15 points का फरक यहाँ पर है तो इतना कुछ यहाँ पर premium available नहीं है future में अभी क्योंकि आज 27 August है और 2 दिन के बाद यहाँ पर monthly expiry है future की इसलिए यहाँ पर इतना premium available नहीं है तो चलिए अभी strike price जो है यानि कि जिस भी option में हम यहाँ पर trade करने वाले है वो decide कर लेते हैं तो अभी जो है price लगबग 51,200 के आसपास का चल रहा है तो 51,200 के आसपास का जो call और put होगा वो दोनों यहाँ पर add the money हो जाएगा तो मैं तो trade करना चाहता हूँ OTM में यानि कि out of the money में मैं यहाँ पर trade करना चाहता हूँ तो 400 से 500 point उपर हम यहाँ पर जो है वो strike price चूज कर लेते हैं तो चलिए वो भी यहाँ पर add कर लेते हैं तो मैं यहाँ पर 51,600 डाल देता हूँ यहाँ पर जो है वो कल के expiry की यहाँ पर call or put दोनों मेरे सामने आ गया है आप अगर चाहो तो next expiry का भी call or put यहाँ पर add कर सकते हो तो चलिए मैं call or put दोनों यह add कर लेता हूँ तो हमारा call or put दोनों भी add हो गया है मुझे यहाँ पर हलका अभी भी इसका premium थोड़ा ज्यादा लग रहा है तो मैं 51,700 का भी यहाँ पर add कर लेता हूँ इसे भी मैं add कर लूँगा तो आप देख सकते हो 51,700 का call का लगबग मेरे price के आसपास है तो चलिए हम इस वाले call option में जो है आपर ट्रेड ले लेते हैं तो ट्रेड लेने के लिए आपको simply जिस भी call या पूट आप्शन में ट्रेड करना है उस पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने आपर बहुत सारी information डिस्प्ले हो जाएगी तो सबसे पहले आपको मार्केट सेक्षन में यहां पर मार्केट डेप्ट देखने के लिए मिलेंगी जहाँ पर आपको सारी numerical form में और percentage form में दोनों में ही डेटा देखने के लिए मिल जाएगा इसके अलावा अगर आप इस पर अलर्ट लगाना चाहते हो तो वो भी आप यहां से लगा सकते हो अगर आप एक बास्केट और पर इसे एड़ करना चाहते हो तो वो भी आप इस बटन के मदद से कर सकते ह नेक्स्ट हम देख लेते हैं अगर कभी-कभी ऐसा होता है कि यहां पर call का price हम चेक करते है पर उसी के साथ साथ हमें यह भी चेक करना होता है कि put के premium जो है वो बढ़ रहे है या नहीं ताकि हमें idea लग सके कि call का premium जो है वो घटने वाला है या बढ़ने वाला है तो वो की price जो है वो monitor कर सकते हो तो आपको फिर से back जाकर put का chart open करने की या put का जो है वो ऐसा section open करने की कोई ज़रूरत नहीं है आप directly यहां पर एक simple button के मदद से वो कर सकते हो मैं फिर से call पर set कर देता हूँ तो चलिए आगे बढ़ते हैं और discuss कर लेते हैं इस Greeks वाले button पर Greeks में आने के बाद आपको यहां पर इस option के जो है सारे Greeks यानि की पाचों Greeks आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएंगे आपको इसके लिए कोई दूसरी साइट पर जाने की ज़रूरत नहीं है आप यहां से उसे monitor कर सकते हो इसके अलावा आपको यहां पर PCR interpretation मिल जाता है यानि की PCR उसका volume put call कितने है वो आप यहां पर देख सकते हो अगर आप चाहो तो आपको इसके अलावा यहां पर trade data भी देखने के लिए मिलेगा कि कितना change in हुआ है कितना change in volume है यह आप यहां पर चेक कर सकते हो अगर आपको option chain का analysis करना है तो वो भी आप यहां से कर सकते हो आप इस option chain वाले section में आकर अगर आपको इससे बड़ा करना है तो आप इस पर click करके उसे बड़ी भी कर सकते हो आपको अगर अलग expiry की यहां पर option chain चेक करनी है तो यहां से आप expiry भी चूज कर सकते हो तो यह जो blue box आपको दिखाए दे रहा है यह spot का price आपका होगा और उ यहां से भी analyze कर सकते हो next option है हमारा payoff graph का यहां से आप देख सकते हो कि payoff graph कैसे इस strike price का है तो आपकी position कब यहां पर profit में जाएगी कब loss में जाएगी वह आप यहां पर जो है आपका cursor या finger move करके यहां पर check कर सकते हो उसके नीचे आपको यहां पर max profit कितना होगा max loss आपका कितना होगा आपको कितनी margin यहां पर लगने वाली है इसमें और आपका break even point क्या होगा वह आप सब यहां पर check कर सकते हो अगर आप यहां पर एक lot एक lot में नहीं उससे ज्यादा lot में अगर आप trade करते हो तो यहां पर आप quantity बढ़ा कर उसे check भी कर सकते हो और बाकी क की चीजें भी discuss कर लेते हैं आपको यहां पर change in open interest जो है कितने दिन बचे है expiry के लिए वो भी आपको इस section में देखने के लिए मिल जाएंगे आपकी implied volatility आगर आपको यहां पर check करनी है यहां पर spot का price उसके नीचे इस particular strike price की opening price क्या थी आज की आज जिसने हाई कितने का लग आया यह भी आप यहां पर check कर सकते हो तो अगर यह सब check करने के बाद और analysis आपका करने के बाद अगर आपको लगता है कि आपने इस strike price पर जो है वो trade लेना चाहिए तो आप directly यहां पर आपको दो बटन देखने के लिए मिल जाएंगे एक होगा buying का एक होगा selling का अगर आप आप एक option buyer हो तो आप buying के साथ जा सकते हो अगर आप एक option seller हो तो आप यहां से sell भी कर सकते हो तो यह तो हो गई हमारी पहली वाली method चली अब देख लेते हैं कि दूसरी वाली method क्या है दूसरी वाली method है हमारी directly charts पर ट्रेडिंग करने की जी हां दोस्तों हम धन में जो है directly charts यहां पर trade कर सकते हैं तो चलिए यह बहुत ही interesting feature है इसको भी मैं आपको एक example के साथ show कर देता हूँ तो हमें सबसे पहले इस strike price का जो है वह चार्ट open करना है चार्ट open करने के लिए आज आना है हमें इस on charts वाले section पर उसके सामने आपको दो बटन देखने के लिए मिल जाएँगे एक होगा चार्ट EyeQ का एक होगा ट्रीडिंग व्यू का अगर आप एक चा отправ करते हो तो आप उसे भी open कर सकते हो तो मैं ट्रेडिंग व्यूह का इंटर्फेस मुझे ज्ञाधा फ्रेंडल लगता है तो इसलिए यहां पर चार्ट ओपन कर लेता हूं तो आपके सामने कुछ ऐसा चार्ट यहां पर ओपन हो जाएगा तो सबसे पहले में क्या करता हूं यहां पर यह डेली टाइम फ्रेम पर सेट है तो इसे में पहले छोटे टाइम फ्रेम पर सेट कर लेता हूं ताकि हमें एनलिसिस करने मे यहां पर थोड़ी आसानी हो इसयां में five minutes पर SET कर लुंगा गैउल करें तो five minutes पर जो है वह यहां पर हमारा जो चर्ट यहां पर सेट हो lunch अगर आपको कोई indicator यहां पर लगा ना है तो आप इस indicator वाले बटन की मदद से लगा भी सकते हो से मैं एक इंडिकेटर यहां पर लगा लेता हूं कि मूविंग एवरेज का तो मूविंग एवरेज एक्सपोनिंशल यहां पर मैंने लगा लिया है तो यह बाइडिफॉल्ट नाइन पर सेट होगा अगर आप चाहो तो इसकी सेटिंग्स चेंज भी कर सकते हो आपको सिंपली उस मूविंग एवरेज पर क्लिक करना है यानि कि जिस भी इंडिकेटर اगया उस पर क्लिक करना है अपको यहां पर सेटिंग्स मिल जा ईप वो सेटिंग्स में जाकर यहां पर चेंज फ्येंज आपके कर सकते हो इसके अलावा अगर आप चाहते हो कि हमारा index का जो chart है, वो भी हम यहाँ पर add कर सके, उस पर हमको simply यहाँ पर click कर देना है, उस पर जैसे मैं click कर दूँगा, आप देख सकते हो, nifty bank का chart जो है, वो मेरे सामने यहाँ पर open हो गया है, तो हम हमें monitor करने में यहाँ पर बहुत ही आसानी यहाँ पर हो जाएगी, मैं उप उपर के उपर यहाँ पर shift कर सकता हूँ, और दोनों ही charts को में यहाँ पर monitor कर सकता हूँ, ताकि मुझे यहाँ पर trading करने में आसानी होगी, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि on chart trading के सी करनी है, तो सबसे पहले आपको आपका analysis कर लेना है, जैसे आप देख सकते यहाँ पर जो है वो resistance है, और यहाँ पर इसने अभी लगबग लगबग support break किया है, तो अभी मैं तो call option buy करना चाहता हूँ, इसलिए मैं क्या करूंगा, मेरा जो cursor है या जो भी आप use कर रहे हो, finger वगेर या pen अगर आप use कर रहे हो, तो आपको simply is cursor पे जिस भी price पे आपको buy क करना है, उस price पर आपको ले के जाना है, जैसे मैं यहाँ पर 20 रूपिस पर अगर इस option को buy करना चाहता हूँ, तो मैं 20 रूपिस पर मेरा cursor ले कर जाने के बाद यहाँ पर इस plus वाले बटन पर click करने के बाद, आपके सामने आपर तीन टाइप के orders आ जाएगी, आपको option को choose कर लोगे, buy वाले option को, उस पर click करने के बाद, आपके सामने एक dialogue box open हो जाएगा, जहाँ पर आप choose कर सकते हो, अगर आपको market order भी लगानी है, तो वो भी आप यहाँ से लगा सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आप limit order ही लगाओ, मुझे आपर limit order लगानी है, इसलिए मैं limit order ही यहाँ पर set रहने देता हूँ, उसके बाद अगर आप चाहो, कि यहाँ पर आपको buy नहीं करना, यहाँ पर आपको sell करना है, तो आप सीधा है आपर sell वाले बटन पर अगर इसे click कर देते हो, तो यह यह जो buying वाली window है, वो selling में convert हो जाएगी, तो आप simply यहाँ पर click करके इसे buy or sell में toggle भी कर सकते हूँ, तो चलिए price set कर लेते है, price हमें set करनी है, लगबग 20 rupees के आसपास, तो इसे 20 पर में set कर देता हूँ, 20 पर मेंने set कर दिया, उसके नीचे आपको यहाँ पर units देखने के लिए मिलेगी, जैसे अभी nifty bank का एक lot जो है, वो 15 units का होता है, इसलिए यहाँ पर 15 पर यह set है, तो अगर आपको 2 lot में यहाँ पर trade करना है, तो यहाँ पर आपको 30 units दालने पड़ेगा, अगर आपको 3 lot मे calculate भी कर सकते हो, तो यह सब चेक करने के बाद और price वगरा subset करने के बाद, हम थोड़ा नीचे स्क्रोल करेंगे, आपको यह दोना option फिलाल के लिए ignore करने है, क्योंकि हमें stop loss और target यहाँ पर set नहीं करना, मैं आपको दूसरी मेथड़ से set करके बता भी दूँगा, उसके अगर आपको यह position carry करनी है overnight, तो उस case में आपको जो है यहाँ पर product में आकर इस arrow पर click करना है, arrow पर click करने के बाद इस normal वाले बटन पर आपको click करना है, तो यह जो है वो carry forward वाले या delivery वाले position पर set हो जाएगी, उसके बाद हम इस buy वाले बटन पर click कर देंगे, तो आप सकते हो, सबसे left में हमें यहाँ पर quantity देखने के लिए मिल जाएगी, जितने भी quantity आपने buy की है, बीच में यह कौन से type का order है, यह buy limit type का order है, और यहाँ पर आपको एक X वाला बटन देखने के लिए मिलेगा, जिससे आप आपकी position जो है वो directly close भी कर सकते हो, वो मैं आपको कर करके भी बताऊंगा, पर उसके पहले हम देख लेते हैं कि अगर आपसे गलती से order गलत प्राइस पर लग जाती है, जैसे हमने 20 रुपीज पर सेट की है, पर आपको लगता है कि यार 32 पर प्राइस है, तो मैं इसे 25 पर सेट करना चाहता हूँ, तो आपको simply जो है, वो इस ब modify करना है, तो आप modify को choose कर सकते हो, अगर आपको इसे cancel करके एक नई order place करनी है, तो वो भी आप कर सकते हो, मैं फिलाल आपको modify करके इसे बता देता हूँ, तो modify पर मैंने क्लिक किया, यहाँ पर हम फिर से price में कुछ changes कर देंगे, इसे 23 के जाग पर 25 रूप पीस पर सेट कर द execute यहाँ पर हो जाएगी, तो चलिए मैं थोड़ा इसे market price के आसपास लगा देता हूँ, ताकि मेरी order जो है, वो execute हो जाए, तो इसे फिर से modify हम कर लेंगे, price लगबग 30 रूपिस के आसपास चल रहा है, तो मैं इसे 30 पर इसेट कर देता हूँ, था कि हमारी order जो है, वो trigger हो जाए, तो हमारी order आप देख सकते हो, वो यहाँ पर successfully execute हो गई है, और जितना भी profit loss होगा, वो भी on screen ही आप यहाँ पर देख सकते हो, आपको फिर से positions वाले section में जाने की कोई ज़रूरत नहीं, आपका P&L जो है, monitor यहाँ पर कर सकते हो, अगर आपको इस order पर यहाँ पर stop loss अगर लगाना है, तो वो भी कैसे लगाना है, तो आपको फिर से आ जाना है, जिस भी price पर हमें stop loss लगाना है, जैसे हमने 30 रूपिस के आसपस यहाँ पर buy किया है, तो 20 रूपिस के आसपस में अ जाने कि आपका trigger price देखने के लिए मिलेंगा, तो आपका trigger price जो है, वो हलका यहाँ पर थोड़ा उपर होना चाहिए, आपके limit price से, तो यह already यहाँ पर set है, तो इसे में वैसे रहने देता हू, units भी हमारा एक ही रहने देना है, नीच आ जाएंगे, यहाँ पर product intraday है, हमने यहाँ पर normal में लिया था, तो इसे भी normal में मैं set कर देता हूँ, और click कर देता हूँ, इस cell वाले बटन पर, तो आप देख सकते हो, on screen ही जो है, मेरा यहाँ पर stop loss भी लग गया है, तो इसी प्रकार आप आपका stop loss और target भी set कर सकते हो, अभी मुझा अगर मेरी position जो है, वो का यहाँ पर यह order pending है, तो पहले मुझे उसे cancel करना पड़ेगा, तो उसे भी मैं similar process से cancel कर लेता हूँ, और वो जो है, आप देख सकते हो, order मेरी cancel हो चुके है, तो चलिए हमारा position देख लेते हैं, exit हुआ या नहीं, उसके लिए हम आ जाएंगे हमारे orders वाले section पर, तो back करके, हम आते हैं हमारे orders वाले section पर, orders वाले section में हमें आना है, इस positions वाले बटन पर, और यहाँ आप देख सकते हो, अभी भी जो है, आपकी position ongoing है, तो इसे हम exit करने के लिए, उस पर click करेंगे, click करने के बाद आपको यहाँ पर exit position का बटन मिलेगा, उस पर click कर देंगे, click करने के आपको click करना है, instant sell करने के बाद आप देख सकते हो, मेरी position जो है, वो यहाँ पर, यह sell वाला order हमारा execute हो गया है, और positions वाले section में अगर हम check करें, तो आप देख सकते हो, closed positions वाले section में हमारा यहाँ पर यह position दिखा रहा है, तो मुझे हमें यहाँ पर 83 रुपीज का लगबग profit हुआ है, तो वो हमें यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा, जितना भी profit loss आपका होता है, वो आप यहाँ से check कर सकते हो, यह था हमारा second way of trading, जो हम धन में use कर सकते हैं, चलिए बढ़ते हैं हमारे third method की और, जो कि है हमारा flash trade, flash trade को access करने के लिए आपको इस orders वाले section में यहाँ पर ऊपर एक flash वाला button देखने के लिए मिलेगा, तो उस पर हम click कर देंगे, तो flash में आने के बाद सबसे उपर आपको जिस भी index में आपको trade करना है, उसके यहाँ पर सारे options मिल जाते हैं, तो यहाँ पर से आप choose कर सकते हो, जैसे में यहाँ पर example के लिए sensex choose कर लेता अगर आपको लगता है कि market उपर की तरफ बढ़ने वाला है, तो आप bullish side में trade ले सकते हो, अगर आपको लगता है कि market नीचे की तरफ जाने वाला है या गिरने वाला है, तो आप bearish section में trade ले सकते हो, यहाँ पर से आप आपका जो number of lots है, वो decide कर सकते हो, उपर आपको quantity दिख कर सकते हो, उसके बाद यहाँ से आपको expiry select करने का option मिल जाता है, अगर आपको immediate expiry में नहीं, उसके अगले expiry में trade करना है, तो वो भी आप यहाँ पर select करके कर सकते हो, जैसे मैंने इसे अभी 6 September पर set कर दिया, उसके नीचे आपको यहाँ पर add the money option मिल जाएगा, यानि कि ज यह जो है, वो put में convert हो जाएगा, उसी के साथ साथ आप देख सकते हो, यहाँ पर B दिखा रहा है, B मतलब आप यहाँ पर option buying कर रहे हो, यह जो section है, वो particularly option buyers के लिए है, यह option sellers के लिए बिलकुल भी नहीं है, तो यह बात आपको ध्यान में रखना है, तो यहाँ पर जो है, आपकी order जो है, वो market type order में place होगी, आप यहाँ से limit order place नहीं कर सकते, क्योंकि यह बहुत ही fast execution के लिए, यह जो है, वो section बनाया गया है, तो आपको फटा फटा अगर trade लेना है, तो आप इस flash trade का use कर सकते हो, यहाँ पर आपको जो है, वो premium देखने के लिए मिल जाएगा, option का कितना चल रहा है, उसके नीचे आप यहाँ पर कितनी margin आपको इस trade को लगेगी, वो भी आप चेक कर सकते हो, अगर आपको trade लेना है, तो आप simply इस button को right swipe करोगे, तो यह आपका trade instantly यहाँ पर execute हो जाएगा, उसके नीचे आपको यहाँ पर highest way का option मिल जाएगा, यानि कि जिस कौन से भी option में यहाँ पर OI सबसे जादा highest है, उसका भी आपको strike price यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, आपको option chain में जाकर यहाँ पर manually कुछ भी analyze करने की ज़रूरत नहीं है, directly आपके सामने यहाँ पर strike price आ जाएगी, उसके नीचे आपको यहाँ पर top traded contract by volume जो है, वो भी देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा, इसके अलावा अगर आपको चाहिए कि नहीं, 81,700 पर मुझे premium थोड़ा ज्यादा हो रहा है, मुझे थोड़ा 100-200 पॉइंट उपर निचे trade करना है, तो वो मैं है से कर सकता हो क्या, तो बिल्कुल दोस्तों आप कर सकते हो, आपको यह 81,800 पर यहाँ पर सेट हो गया है, अगर मैं प्लस 2 पर सेट कर दूँगा, तो यह 81,900 पर यहाँ पर चेंज हो गया है, तो इससाब से आप चाहो तो यहाँ पर modification भी कर सकते हो, तो यह हमने तीनों मेथड़्स यहाँ पर discuss कर ली है दोस्तों, जिसके मदद से आप धन में option trading कैसे कर सकते हो, पर और एक hidden method है दोस्तों, जो बहुत लोगों को शायद नहीं पता होगी, तो धन का एक dedicated options trading का एक app है, तो उसका भी मैं आपको एक short में brief दे देता हो, तो चलिए, open कर लेते हैं वो app, तो ऐसा वो app का logo है, उसे आपको open कर लेना है, अगर आपने login नहीं कि आप तब तक इसमें login भी कर सकते हो, login करने के बाद आप उपर यहां पर nifty मेरा set है, तो nifty के ticks यहां पर दिखाई दे रहे है, आप यहां से advance और declines भी check कर सकते हो, nifty के, आपकी जितनी भी positions, अगर आपने धन के green application में भी ली है, तो वो भी positions आप यहां पर देख सकते हो, ऐ यहां पर उसके oi movers, price movers, अगर आपको option chain देखनी है, वो भी आप यहां से देख सकते हो, आपको flash trade करना है, जो अभी हमने discuss किया, वो चाहो तो आप यहां से भी access कर सकते हो, इसके अलावा आपको अगर commodities में trading करनी है, तो वो भी आपको इस application में देखने के लिए मिल जाता है, इसके अलावा एक बहुत ही exclusive feature यहां पर धन options trader app में हमें देखने के लिए मिलता है, जो बहुत ही फायदे मन्द है, option, buyers और sellers दोनों के लिए ही, तो उसे में open कर लेता हूँ, जो कि हमारा strategies वाला section, अब आपको पता ही होगा, अगर आप option में trade करते हो, तो कि कही सारी strategies यह करके हम options में trading कर सकते हैं, तो आप चाहो, तो यहाँ पर उसकी मदद से, यानि कि इस builder वाले option की मदद से, आप यहाँ पर आपकी जो strategy है, वो manually यहाँ पर build कर सकते हो, और उसी के साथ साथ आप देख सकते हो, यहाँ पर जैसे एक call buy किया है, और एक call sell किया है, अगर आप चा आप टो एड़ वाले बटन पर क्लिक करके, यहाँ पर आप आड़ लेक करोगे, तो हम एड़ लेक वाले बटन पर क्लिक करेंगे, तो आप देख सकते हो, यहाँ पर यह चार लेक जो है, मेरे एड़ हो चुके है, उसी के साथ साथ अगर आपको इसका pay off graph check करना है, तो pay off व वहाओगे अगर आपको उसका चार्ट देखना है तो चार्ट वाले सेक्षन में आकर आप उसका जो है लाइन चार्ड भी यहां पर देख सकते हो उसके नीचे आपको max loss कितना होगा इस strategy में max profit कितना है risk reward ratio भी आप यहां पर देख सकते हो ब्रेक इवन पॉइंट भी आप चेक कर सकते हो, उसके नीचे आपको इस strategy के Greeks भी देखने के लिए मिल जाएंगे, तो बहुत ही अच्छा यहाँ पर इन्होंने strategy builder हमें provide किया है, इसी के साथ साथ अगर आपको खुद से strategy बनानी नहीं आती, आपको अगर pre-built strategies में trade करना है, तो वो भी आप इस pre-built वाले section में आकर कर सकते हो, यहाँ पर by default बहुत सारी strategies हमें देखने के लिए मिल जाती है, कौन से type की यहाँ पर strategies है, उनके भी अलग-अलग section आप यहाँ पर देख सकते हो, अगर आप एक bullish trade plan करना चाहते हो, तो आप simplest bullish वाले section में आकर इन तीनों में से कौन सी भी आपको जो भी strategy में trade करना है, उस पर आपको simply click कर देना है, click करने के बाद आपके सामने और strategies open हो जाएगी, आपको जिस भी strike price पर यहाँ पर trade करना है, उस पर अगर आपको यह trade लेना है या नहीं, लेना है तो आप simply इस execute trade वाले बटन पर click कर दो, आप महाँ से trade ले सकते हो, अगर आप चाहो अगले expiry में trade करना चाहते हो, तो expiry का भी बटन हमें देखने के लिए मिल जाता है, इस strategy को अगर आपको क्लियर हो गया होगा, अगर आपको कोई भी डाउट है, तो आप comment section में मुझसे जरूर पूच सकते हैं, यह वीडियो आपको अगर अच्छा लगा होगा, तो like, share, subscribe जरूर करना, मिलता हो आपसे next वीडियो में, thank you